नमस्कार, Chanakya IAS Academy में आपका स्वागत है। MCQ से संबंधित आज के इस वीडियो में हम कुल पांच प्रश्नों को देखेंगे। हाल ही में प्रवासी भारतीय सम्मान से किसे सम्मानित किया गया है? Option A Raj Subramaniam, option B professor Sanjeev Mehta, option C professor Jagdish Chennupathi, option D doctor Alexander Malaikel John. इसका सही जवाब है ए राज सुब्रमण्यम। फेडएक्स के सीईओ और भारतीय अमेरिकी राज सुब्रमण्यम को प्रवासी भारतीय सम्मान से सम्मानित किया गया है। प्रवासी भारतीय सम्मान भारत के प्रवासी भारतीय के मामलों के मंत्रालय द्वारा स्थापित एक पुरस्कार है, जो प्रतिवर्ष प्रवासी भारतीय दिवस के अवसर पर भारत के राष्ट्रपति द्वारा प्रदान किया जाता है। प्रवासी भारतीय सम्मान भारतीय मूल के व्यक्तियों और प्रवासी भारतीयों को भारत द्वारा प्रदान किया जाने वाला सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। यह पुरस्कार प्रवासी भारतीयों को उनके अपने क्षेत्र में किए गए असाधारण योगदान के लिए दिया जाता है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। दूसरा प्रश्न कि निम्नलिखित में से कौन सा ऑफ बजट ऋण या उधार का सबसे अच्छा वर्णन करता है? ऑप्शन ए सीधे केंद्र द्वारा लिया गया ऋण, ऑप्शन बी सरकारी भागीदारी के बिना निजी संस्थानों द्वारा लिया गया ऋण, ऑप्शन सी केंद्र सरकार के निर्देश पर किसी अन्य सार्वजनिक संस्था द्वारा लिया गया ऋण और ऑप्शन डी विदेशों से लिया गया कर्ज या ऋण। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी। ऑफ बजट ऋण केंद्र सरकार पर एक औपचारिक दायित्व नहीं डालते हैं और परिणाम स्वरूप वे राष्ट्रीय राजकोषीय घाटे की गणना में शामिल नहीं होते हैं। भारत के संविधान का भाग 12 केंद्र और राज्यों द्वारा उधार लेने से संबंधित है। अनुच्छेद दो सौ बानवे विशेष रूप से केंद्र सरकार द्वारा उधार लेने से संबंधित है, जबकि अनुच्छेद दो सौ तिरानवे राज्यों द्वारा उधार लेने से संबंधित है। इस पर प्रश्न इसलिए बनाया गया क्योंकि केंद्र, जिसने बजट 2021-22 में राज्य संचालित एजेंसियों के माध्यम से ऑफ बजट उधार लेने की प्रथा को समाप्त करने की घोषणा की, उचित अवधि में 1.7 ट्रिलियन रुपए की शेष बकाया देनदारियों का पूर्व भुगतान करना चाहता है। वित्त वर्ष 2020-21 के अंत तक केंद्र के पास ऑफ बजट देनदारियां 6.7 ट्रिलियन रुपए के करीब थी। इसने 2021-22 में लगभग 5 ट्रिलियन रुपए या ऐसी देनदारियों का 75% बैलेंस शीट में लाया। मुख्य रूप से सरकार ने राष्ट्रीय लघु बचत कोष से 2017-21 के दौरान खाद्य सब्सिडी बकाया के लिए भारतीय खाद्य निगम द्वारा जुटाए गए 4.27 ट्रिलियन अतिरिक्त बजटीय संसाधनों को ले लिया।
केंद्र द्वारा सड़सठ हजार करोड़ रुपए के उर्वरक सब्सिडी बकाये को भी एक साथ मंजूरी दे दी गई। वहीं हम अगर पेपर में पब्लिश अगर इस न्यूज़ को देखें तो हम यह देखते हैं कि ऑफ बजट लायबिलिटीज जो कि केंद्र सरकार पर है उसमें सबसे ज़्यादा जो भार है वह है प्रधानमंत्री आवास योजना रूरल का, और जो सबसे कम है वह है स्वच्छ भारत मिशन रूरल। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। वित्त वर्ष 2022-23 में कौन सा देश भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार बनकर उभरा है? ऑप्शन ए चीन, ऑप्शन बी संयुक्त राज्य America, option C Japan, option D United Kingdom. इसका सही जवाब है ऑप्शन बी संयुक्त राज्य अमेरिका। वित्त वर्ष 2022-23 में अमेरिका भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार बनकर उभरा है। भारत और अमेरिका के बीच द्विपक्षीय व्यापार 2022-23 में 7.65% बढ़कर 128.55 बिलियन डॉलर हो गया, जबकि 2021-22 में यह 119.5 बिलियन डॉलर था। अमेरिका को निर्यात 2022-23 में 2.81% बढ़कर 78.31 बिलियन डॉलर हो गया, जबकि 2021-22 में यह 76.18 बिलियन डॉलर था। वाणिज्य मंत्रालय के आंकड़ों के अनुसार अमेरिका से आयात लगभग 16% बढ़कर 50.24 अरब डॉलर हो गया है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। निम्नलिखित में से कौन सा संगठन अपने सदस्य देशों में स्टार्टअप्स के लिए एक उचित शब्दावली स्थापित करने पर सहमत हुआ है? ऑप्शन ए जी ट्वेंटी राष्ट्र, option B G seven, option C Shanghai सहयोग संगठन, ऑप्शन डी आसियान। इसका सही जवाब है जी ट्वेंटी राष्ट्र। जी ट्वेंटी देश जुलाई तक स्टार्टअप्स के लिए एक सामान्य परिभाषा स्थापित करेंगे। स्टार्टअप्स की परिभाषा का सरकारी योजनाओं, कर छूट और प्रोत्साहनों पर प्रभाव पड़ता है। भारत में department for promotion of industries and internal trade, संक्षेप में DPIIT, एक स्टार्टअप को एक ऐसी इकाई के रूप में परिभाषित करता है जो किसी भी वित्तीय वर्ष में 100 करोड़ से कम की वार्षिक बिक्री के साथ अपने प्रारंभ तिथि से 10 वर्ष पुरानी है। इस परिभाषा के आधार पर DPIIT के तहत संतानवे हजार से अधिक स्टार्टअप मान्यता प्राप्त हैं। आज का अंतिम प्रश्न, गांठदार त्वचा रोग संक्षेप में LSD के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा सही है? ऑप्शन ए, एक प्रकार की साइकेडेलिक दवा जिसे आमतौर पर एसिड के रूप में जाना जाता है। ऑप्शन बी, मतिभ्रम और भ्रम की विशेषता मानसिक बीमारी का एक रूप। ऑप्शन सी, एक संक्रामक वायरल संक्रमण जो मवेशियों को प्रभावित करता है जिससे बुखार और त्वचा पर गांठें पड़ जाती है। ऑप्शन डी, उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में आमतौर पर पाए जाने वाला एक पौधा रोग।
इसका सही जवाब है ऑप्शन सी। सरकार ने रोग वाहक प्रबंधन, स्वच्छता और स्वच्छता उपायों के साथ साथ अति संवेदनशील मवेशियों की आबादी के निवारक टीकाकरण के लिए परामर्श जारी किया है। एलएसडी एक संक्रामक वायरल संक्रमण है जो भारत में मवेशियों को प्रभावित करता है, जिससे बुखार और त्वचा पर गांठें पड़ जाती हैं। खाद्य और कृषि संगठन का कहना है कि गांठदार त्वचा रोग की मृत्यु दर 10% से कम है। इस बीमारी की पहली बार उन्नीस सौ उनतीस में जाम्बिया में एक महामारी के रूप में देखा गया था। शुरुआत में माना जाता था कि यह या तो विषाक्तता या कीड़ों के काटने के प्रति अति संवेदनशीलता के कारण होती है। भारत में पहली बार 2019 में ओडिशा में इससे संबंधित रिपोर्ट सामने आई थी तथा राजस्थान और गुजरात के गंभीर रूप से प्रभावित होने के साथ कई राज्यों में फैल गया है। एलएसडी को रोकने के लिए टीकाकरण को प्रभावी माना जाता है। हालांकि 100% इलाज ज्ञात नहीं है। यह ज्यादातर देशी मवेशियों की किस्मों को प्रभावित करता है। इसके साथ ही एमसीक्यू से संबंधित आज के कुल 5 प्रश्नों को हमने देखा। आप कमेंट सेक्शन में हमें यह जरूर बताएं कि आपने कितने प्रश्न को अटेम्प्ट किया है और उसमें से कितने आपके अटेम्प्ट सही हैं। इसके साथ ही इस वीडियो को हम यहीं समाप्त करते हैं। फिर मिलते हैं नए सवालों के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.